Hello दोस्तों, StockMarket News & tips में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका Vikas Singh, technical and a fundamental analyst and a certified trader of stock market. So मैं आपका मेरे चैनल में स्वागत करता हूं। जो लोग नए हैं वो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड जो नोटिफिकेशन बेल आइकन आपको दिख रहा है उसको प्रेस कर दीजिए। जी हाँ, आज हम एक न्यू टॉपिक पे बात करना चाह रहे हैं कि मार्केट नेगेटिव में था, आज भी नेगेटिव में था, कल भी मार्केट थोड़ा सा एंड मोमेंट पे जाके प्लस में आया था, बट आज पूरे दिन मार्केट फ्लैट होने के बाद भी हमने 70,000 का profit बुक किया है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, कितने का profit? 70,000 का profit. हमने 70,000 का profit बुक किया है। और आप सोच रहे होंगे कि ऐसे कैसे किया हमने, ऐसा क्या स्पेशल किया। तो आइए अब हम इस पर फोकस करते हैं कि हमने क्या स्टेप बाय स्टेप फॉलो किया। सो, अब अब हम आगे देखते हैं कि पहले हम आज हमने जो profit बुक किया उसकी स्टडी हमने दो दिन पहले की थी। जी, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या stock stock market update seventy five seventy one stocks hit fifty two weeks high. Means इसका मतलब ये क्या है कि जब दो दिन पहले जब निफ्टी फिफ्टी ने अपना एक न्यू हाई बनाया था, उस वक्त 71 stocks एनएसई के उसने अपना न्यू हाई बनाया था। तो मैंने ये न्यूज़ रेडार में रखी और इसके बेसिस पे मैंने अपने आगे की स्टडी की। और जो लोग बिल्कुल नए हैं, अगर वो डे टू डे tips जानना चाहते हैं तो वो मेरे चैनल, मेरे Telegram Channel पे आके सब्सक्राइब कर सकते हैं। जो टेलीग्राम का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मेरे चैनल पे डेली न्यूज़ मिलती है एंड मार्केट खुलने से पहले सुबह एट थर्टी के अराउंड मैं आपको रेगुलर अपडेट दे दूंगा कि कौन सा बाय करना चाहिए, कौन सा नहीं करना चाहिए। तो अब हम आगे फॉरवर्ड करते हैं। जब मैंने नोटिस कर लिया कि दो दिन पहले निफ्टी ने फिफ्टी टू वीक्स हाई लगाया सेवेंटी वन stocks पे, तो मैंने क्या देखा कि कौन से वाले stocks नहीं चल रहे हैं। सबसे पहले मैंने ये चीज़ देख लिया था कि निफ्टी फिफ्टी हाई है, मीन्स निफ्टी फिफ्टी के जो stocks हैं वो ऑलरेडी हाई हैं, मीन्स मुझे उसमें ट्रेड करना ही नहीं है। अब मैंने क्या देखा कि निफ्टी बैंक भी काफ़ी थर्टी थाउजेंड के आसपास था, तो मेरे को उसमें ये ट्रेड नहीं लेना। ये जो है ये आज का डेटा है, ये जो आप डेटा देख रहे हैं ये प्योर आज का डेटा है। तो मैंने ये देखा कि स्मॉल कैप और मिड कैप में काफ़ी जगह है। अब जब मैंने नोटिस कर लिया कि काफ़ी जगह है, तो मेरा जो फोकस रहने वाला था वो निफ्टी के मिड कैप में था और निफ्टी के स्मॉल कैप stocks में था। तो अब चलिए आगे देखते हैं, राइट। मैंने और मैंने अपने पिछले वीडियोस में एक टारगेट दिया था कि मैंने ये कहा था कि कल वाले वीडियो में कि मैं हीरो मोटोकॉर्प और बजाज ऑटो, यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते होंगे, यहाँ पे ये देखिए कि मैंने यहाँ पे लिखा है कि I personally believe there is a lots of space in Hero MotoCorp, मतलब मैं हीरो मोटोकॉर्प एंड बजाज ऑटो में बहुत बुलिश हूँ। और मैंने ये कहा था कि इसमें है एक बजाज ऑटो में एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है कि 125 के ऊपर जाएगा तो वो टारगेट कितना छुएगा, टू थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड तक वो ईजिली टच कर सकता है।
अब अब ये मैंने ऐसा क्यों कहा था, क्योंकि मैंने जो नोटिस किया था कि टाटा मोटर्स और एम एन एम ये दोनों बहुत चल चुके थे। इवन आइशर मोटर भी अपना ऑलमोस्ट काफ़ी ऊपर था, बट हीरो मोटोकॉर्प और बजाज ऑटो ये दोनों में काफ़ी स्पेस था। और मैंने इनके टारगेट्स मैंने पिछले वीडियोस में यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये ऊपर चा, चार्ट है, आप मेरे Telegram Channel पे आके भी देख सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, नहीं तो आप मेरे जो पुरानी जो वीडियो है उसका मेरा डिस्क्रिप्शन लिंक में रहेगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा, तो वहाँ जाके आप देख सकते हैं। अब ये देखिए, ये है हीरो मोटोकॉर्प का चार्ट, राइट। हीरो मोटोकॉर्प का चार्ट में मैंने क्या कहा था कि हीरो मोटर्स पे कि अगर ये 2950, ये 2950 ये वाली जो लाइन है ये एक इसका Support लेवल, अगर ये इसके ऊपर रहता है तो हमारा जो टारगेट रहेगा 3100 का, राइट। ये 3100 आज उसने टच कर दिया। ये देखिए, ये लाइन के जस्ट हल्का सा ऊपर गया, बाद में थोड़ा सा नीचे आगे बंद हुआ। मीन्स कि हमारा जो सबसे पहला जो रेजिस्टेंस लेवल था हीरो मोटोकॉर्प ने उसको आज अचीव कर लिया है। अब देखते हैं कि मैंने जो सुबह सुबह मैंने जो टारगेट दिए थे, जो मेरी स्टडीज़ थी वो कितनी आज हेल्पफुल रही है। ये देखिए, मैंने सबसे पहला दिया था कि सेंचुरी टेक्सटाइल, सेंचुरी टेक्सटाइल मैंने सुबह कितने बजे दिया था, आप यहाँ पे देखिए, ये आप टाइमिंग देख सकते हैं कि मैंने दिया था सुबह एट बज के twenty six A M, means market खुलता है 9 बजे खुलता है और सारे सेटल हो जाते हैं नौ बज के सात मिनट में, बट मार्केट खुलता है नौ पंद्रह पे। मीन्स मैंने एग्जैक्ट पचास मिनट पहले आपको बता दिया था कि कौन-कौन से stocks लेने चाहिए कि या कौन-कौन से stocks पे हमें आज का हमारा फोकस रहेगा। सो, अब जैसे ही हम मैंने इधर टारगेट दे दिया था, तो लेट्स सी कि देखते हैं कि मेरे कितने टारगेट अचीव हुए हैं और मैंने क्या-क्या टारगेट दिए थे, राइट। फिर मैंने अगला ये दिया था सेंचुरी टेक्सटाइल के बाद मैंने दिया था आइनॉक्स लेजर। आइनॉक्स लेजर का मैंने दिया था टारगेट बाय 265 पे बाय करिए, टारगेट 269.7, ये 270 के ऊपर गया था, बट हमारा जो टारगेट था वो ऑलमोस्ट रहता है कि 2% in a day safe and secure निकाला जाए विद स्टॉप लॉस ऑफ 263। मतलब अगर आप इधर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखेंगे तो 1.5 के ऊपर रहता है। अगर 1.5 के ऊपर रहता है risk reward ratio means it means it's a very good trade. फिर मैंने टारगेट दिया था B E M L, B E M L buy कीजिए 710 पे एंड जो टारगेट रहेगा 724 पे विद स्टॉप लॉस ऑफ 702। एंड सुबह सुबह जैसे मैं कहता हूँ कि मैं मेरे जो चैनल है मैं उसमें न्यूज़ भी अपडेट कर देता हूँ कि देखिए मैंने यहाँ पे लिखा था कि M G L and Gujarat gas and all gas shares will be in radar. क्यों? क्योंकि गैस के चार्जेस इंक्रीज हुए हैं, अगर कोई डिप मिले तो उसको बाय कीजिए। एंड मैंने सुबह एट बज के थर्टी एट मिनट पे मैंने क्या बोल दिया था कि एम जी एल उस वक्त था 929 पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने कितने पे बाय दे दिया था, 929 पे। और मैंने क्या कहा था कि मेरा जो लॉन्ग टर्म व्यू है, क्योंकि बिकॉज ये न्यूज़ बहुत अच्छी थी, ऐसा डेली रेगुलर न्यूज़ के लिए आप मेरे चैनल को फॉलो कर सकते हैं, उसमें आपको डायरेक्ट सारी न्यूज़ मिल जाएगी। कितना मेरा लॉन्ग टर्म व्यू कितना था, थाउजेंड रुपीज़। अब देखिए उसके बाद हुआ क्या, राइट। अब फिर देखिए, अब अब ये है हमारा आज का परफॉर्मेंस। हमने एमजीएल कितने पे लिया था, 929 पे। हमने एग्जिट कितने किया, 1022, बिकॉज न्यूज़ इतनी अच्छी थी कि मार्केट खुलते ही सीधा अपर सर्किट पे लग गया था, तो हमने अपर सर्किट पे ले लिया, लेकिन उसके बाद वो और गया, बट हमने हमारा जो profit था वो हमने इजीली बुक कर लिया विथ अ लॉट। उसका एमजीएल का लॉट था 600, तो हमें कितने का गेन मिला, 93 पॉइंट्स का हमें जो था हमें गेन मिला और हमारा profit हुआ 55,800 रुपीज़। सेम हमारा सेंचुरी टेक्सटाइल था, सेंचुरी टेक्सटाइल 346 बाय एग्जिट, मतलब हमारा जो टारगेट था 355 जो हमारे इजीली अचीव हो गया था, 356 था, बट ठीक है 355 ओके विथ लॉट हमने हमने 100 शेयर्स बाय किए थे, हमें मार्जिन मिला 9 रुपये का, तो हमारा जो profit आया वो आया 900 का। सेम विथ आइनॉक्स, जैसे मैंने हीरो मोटोकॉर्प पे कहा था कि हाँ आप बाय करिए और आपको मिलेगा, तो मैंने सुबह सुबह बाय किया था 3060 पे और मैंने बेच दिया 3100 पे, तो लॉट साइज उसका था 300, तो हमें जो गेन मिला वो मिला 40 रुपीज़ का हमें पॉइंट्स गेन मिला। तो हमारा जो टोटल profit हुआ था वो हीरो मोटोकॉर्प में 12,000, BEML में 1400, आइनॉक्स में 740, सेंचुरी टेक्सटाइल में 900 और MGL जो न्यूज़ बेस्ड स्टॉक था टोटली, जो सारे रेगुलर अपडेट्स मेरे न्यूज़ चैनल पे जो मिल जाते हैं और मेरे जो सारे क्लाइंट्स को मिल जाते हैं अपडेट न्यूज़ के, और कौन सा शेयर बाय करना चाहिए कौन सा नहीं, तो हमारा जो ओवरऑल profit रहा था 70,570। अगर आप अगर आप यही ऐसे ही अगर आप यही चाहते हैं कि आपको डेली न्यूज़ मिले, आप डेली इतना अच्छा profit कमा सके, ये देखिए मैंने यहाँ पे लॉट साइज़ लिखा है, बट जिसके पास जितना रिवेन्यू रहता है, जितना फंड्स रहता है, वो उस हिसाब से शेयर बाय करता है। बट अगर आप ओवरऑल देखेंगे तो आपको minimum three to four percent gain easily day by day आपको मिल सकता है। उसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और नोटिफिकेशन का बेल आइकन दबा देना है। उससे क्या होगा कि आपके मेरे जो भी रेगुलर न्यूज़ रहेगी जो एक दिन पहले जो अपलोड हो जाती है वो आप तक डायरेक्ट पहुंच जाएगी। और नहीं तो आप मेरे Telegram Channel को जो सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, उससे ताकि आपको जो daily day to day intra intraday calls रहती हैं वो आपको मिल जाए, ताकि आपको पता चल जाए कि मुझे कौन सा शेयर लेना है। तो मैं इसी के साथ आज का मेरा ये वाला टॉपिक ख़त्म करता हूँ। एंड फॉर रेगुलर अपडेट्स मैं आपको बता दूंगा कि ये इन इन अ कमिंग वीक हमें कौन कौन से stocks बाय करने हैं। Thank you.